हेलो फ्रेंड्स, मेरी चैनल textalk में आपका स्वागत है। आज मैं texcelle के कर्व टूल्स के बारे में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो वीडियो मेरा पूरे तक देखिएगा ताकि आपको मैं अच्छे से बता सकूँ कर्व के टूल्स के बारे में। तो मैं अभी यहाँ पे texcelle के अंदर न्यू फाइल ओपन कर रहा हूँ, जो कि मैं 500 बाई 500 का बॉक्स यूज़ कर रहा हूँ। ये हो गया मेरा। यहाँ से मैं ग्रिड बार ओपन यानी कि यूज़ कर रहा हूँ, तो इस टाइप से कुछ मेरा दिख जाएगा। यहाँ से कलर दो नंबर का यानी कि बैकग्राउंड के साथ मैच ना हो। फिर आपका जो कर्व्स का टूल है वो आप कैसे यूज़ करें और किस टाइप से आप डिटेल में उसको एग्जीक्यूट कर सकते हो मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि काफ़ी बार आपको पता नहीं चलता है कि टूल्स को कैसे यूज़ करना है और कहीं-कहीं एडिटिंग में आपको दिक्कतें आ सकती है। तो देखिए कर्व्स का टूल है, उसका इस टाइप से कुछ लोगो है, तो इस पर राइट क्लिक करने से खुलेगी इसकी प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे अभी एक्स में वन दिखा रहा है, वाई में वन दिखा रहा है। यहाँ पे रनिंग कोड है, कंटिन्यूस है, बेजियर, स्प्लाइन और स्प्लाइन थ्रू डॉट, और यहाँ पे राउंडनेस इसका लो टू हाई है। तो मैं अभी यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे दिखाऊंगा कि किस टाइप से यूज कर सकते हो। तो देखिए आप एक पॉइंट पे क्लिक करोगे तो वो कुछ इस प्रकार से डॉट्स आपका क्रिएट करेगा, दूसरे पॉइंट पे क्लिक करोगे तो वो छोड़ देगा। फिर आपके हिसाब से देखिए आप इसको यहाँ पे खींचने के वजह से आप इसको सेट कर सकते हो, इसको ऊपर लेके जा सकते हो, इसको नीचे लेके जा सकते हो। आप डॉट्स का यूज करके आप किसी भी प्रकार से आप ये अपनी कर्व को मूव करवा सकते हो। देखिए इस टाइप से। जब आपकी कर्व्स आपने बनाई है और एग्जैक्ट पोजीशन पे आ जाए तो आपको एंटर कर देना है, तो आपका ये फिक्स हो गया। तो ये था पहले ऑप्शन में बेजियर में। दूसरा ऑप्शन है स्प्लाइन, तो आपको एक पॉइंट पे क्लिक करना है, फिर दूसरे पॉइंट पे क्लिक करना है, तो वो आपका हो गया स्टार्ट पॉइंट, जो आप जहाँ पे आपने क्लिक किया था पहले और जहाँ पे आपने दूसरा क्लिक किया था वो हो गया आप ये एंड पॉइंट। बाद में ये आप जब तक क्लिक नहीं करोगे तो ये अपना कर्व मूव करता रहेगा इसी टाइप से। देखिए तो मुझे जैसे सेटिंग करना है, मुझे इस टाइप से कुछ कर्व में रखना है तो मुझे यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो ये हो गया मेरा फिक्स। देखिए अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ और फिर मुझे लंबा कर्व करना है तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो मेरा स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट सिलेक्ट हो चुका है। वो भी रिप्लेस यानी कि वो भी आप चेंज नहीं कर सकते। आप चेंज क्या कर सकते हो, इसकी डायरेक्शन, आप इसकी प्लेस देखिए कुछ इस टाइप से घुमा सकते हो, आप इस टाइप से घुमा सकते हो, यहाँ से कर्व ले सकते हो, बड़ा ले सकते हो। जहाँ पे भी आप क्लिक करोगे वहाँ पे वो फिक्स हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे भी क्लिक किया तो ये ऐसे क्लिक हो गया। यहाँ पे एक क्लिक, यहाँ पे दूसरा click, start point end point choose हो चुका है। फिर यहाँ पे तीसरा क्लिक, तो ये पूरा क्लिक हो चुका है। ये दो मैंने जो आपको पॉइंट बताया, बेजियर और स्प्लाइन, ये आपके काम आने वाला नहीं है। हमारे लिए सबसे बेस्ट है स्प्लाइन थ्रू पॉइंट्स। तो मैं आपको वो दिखाऊंगा किस टाइप से होगा। देखिए आप जब भी कर्व यूज़ करोगे, जहाँ जहाँ पे राउंडनेस आपके फिगर के अंदर आएगा आपको वहाँ पे पॉइंट करना है। तो देखिए अभी मैं आ, सिंपल से मैंगो का शेप लेने वाला हूँ, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि किस टाइप से आप यूज़ कर सकते हो। रुकिए अभी मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाता हूँ। देखिए अब मैंगो के शेप में स्टार्टिंग में यहाँ से मैं कर रहा हूँ, फिर मेरा राउंडनेस आएगा। जहाँ पे राउंड आपका घूम रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है पॉइंट्स। देखिए मैं यहाँ पे राउंड घूमने वाला है, यहाँ पे राउंड घूमने वाला है, यहाँ पे राउंड घूमने वाला है, यहाँ पे राउंड घूमने वाला है। फिर मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। फिर आपको स्टार्ट और एंड पॉइंट मिलने के बाद आपको करना है एंटर। तो जहाँ पे भी आपका राउंड आ रहा था आपने वहाँ पे क्लिक किया था, वहाँ पे इस टाइप से कुछ ब्लैक कलर के पॉइंट्स आपको बन के मिल जाएंगे। तो आप वो पॉइंट्स को आगे पीछे करके आप उसे अपना शेप इजीली दे सकते हो। देखिए अभी मैं मैंगो का शेप दे रहा हूँ इसको यूज़ करने के बाद, तो आप इजीली इस टाइप से कुछ शेपिंग दे सकते हो। एंटर। तो ये देखिए अभी मैंने ऐसे ही एक फ्री हैंड के लिए मैंगो बनाया है। तो ये था आपका तीसरा ऑप्शन और ये है आपका राउंडनेस। तो देखिए मैंने अभी लो राउंडनेस में बनाया है, अगर मैं हाई राउंडनेस करता हूँ तो क्या होगा देख सकते हो आप। यहाँ पे एक डिजाइन में उसमें भी बनाता हूँ वही मैंगो का शेप, लेकिन देखिए हाई राउंडनेस के अंदर मैंने क्लिक किया तो वो इस टाइप से कुछ बन रहा है। यानी कि ये जो मैंने डॉट्स यूज़ किए हैं वो नॉर्मल राउंड के अलावा बहुत ज़्यादा टर्न हो रहे हैं। देखिए यहाँ पे इसको जरा सा ही घुमाता हूँ तो बहुत ज़्यादा टर्न हो रहा है। तो हमें हमारी राउंडनेस यहाँ से ये पॉइंट या तो ये पॉइंट तक रखनी है ताकि हमें हमारे पॉइंट्स यूज़ करने में आसानी रहे। अभी देखिए मैंने यहाँ पे एक्स में भी वन लिया था, वाई में भी वन लिया था, तो इसकी वजह से मेरा जो फिगर है वो इस टाइप से डायगोनली टच हो रहा था। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक्स में वन ले रहा, टू ले रहा हूँ और वाई में वन रख रहा हूँ तो मेरा फिगर डायगोनली टच नहीं होगा, ये प्रॉपरली टच हो रहा है। देखिए यहाँ पे आपको जहाँ पे कर्व लेना है पहले स्टार्टिंग पॉइंट पे जाना है, फिर जहाँ पे कर्व लेना है वहाँ पे आपको क्लिक करते जाना है, राइट क्लिक करते जाना है, राइट क्लिक करते जाना है, राइट क्लिक करते जाना है, फिर आपके एंड पॉइंट को मिला के आपको राइट क्लिक कर देना है, फिर आपको एंटर प्रेस करना है, फिर जाके आपको ब्लैक डॉट्स आएंगे तो आप ब्लैक डॉट्स को आगे पीछे करके आप अपनी डिज़ाइन में आपके शेप के हिसाब से आप कर्व दे सकते हो। देखिए इस टाइप से मैं अभी दे रहा हूँ। फिर आपको लगे एक पॉइंट पे कि मेरा डिज़ाइन के हिसाब से मेरा शेप आ चुका है, तो आपको वापस से एंटर दे देना है, तो ये फिक्स हो जाएगा पूरा आपका डिज़ाइन। तो देखिए मैंने अभी यहाँ पे एक्स में दो क्वांटिटी ले रखी थी, वन और टू, जहाँ पे भी आया वन टू, और वाई में था एक, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन एक ही रही है। तो आप यहाँ से वो आगे पीछे कर सकते हो। सेम यहाँ पे भी कर्व के अंदर लाइंस यूज़ की हुई है, जैसे कि लाइन में यूज़ था, मैंने लाइन टूल्स के बारे में बताया था, तब मैंने ये सेक्शन पूरा बताया था। उसी टाइप में भी कर्व में भी आप यूज़ कर सकते हो। देखिए इसमें मैं अभी ले रहा हूँ ये वाला लाइंस, यानी कि उसमें भी मैं कर्व ड्रॉ करने वाला हूँ। तो देखिए ये इस टाइप से कुछ आपकी डिज़ाइन बन जाएगी। मैं अभी यहाँ पे मैंगो का शेप लूँगा। तो देखिए कुछ इस टाइप से आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो डिज़ाइन में। उसी टाइप से अगर आप कोई ये वाली लेना चाहते हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। देखिए इसी टाइप से ये पूरा डिज़ाइन में बन जाएगा। तो ये था मेरा कर्व के टूल्स के बारे में डिटेल में, जो कि मैंने आपको बता दिया है। तो अगर मेरी ये डिस्क्रिप्शन में आपको पता नहीं चला है मैंने क्या डिस्क्राइब किया, अगर पता नहीं चला है कोई पॉइंट पे, तो मुझे कमेंट में जाके कमेंट करिए। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, और आगे इसी टाइप के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you मेरी चैनल को देखने के लिए।